नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Knowledge Buzzz और आज के वीडियो में हम रिव्यू करेंगे Kiran प्रकाशन के बहुत ही शानदार बुक का। यहाँ हम रिव्यू करने जा रहे हैं। ये बुक देख सकते हैं कि मानचित्र के द्वारा पूरे Bharat के भूगोल को बहुत ही शानदार तरीके से उन्होंने इस बुक के अंदर कवर किया गया और ये बुक सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी साबित होने वाला है। और इस बुक के लेखक आप देख सकते हैं कि Bharat Lal इस बुक के लेखक है और इस बुक में आपको वन रिपोर्ट 2019 भी देखने को मिलने वाला है, जो कि इंपॉर्टेंट टॉपिक है। 28 राज्य 8 केंद्र शासित प्रदेश को मैप के माध्यम से बहुत ही शानदार तरीके से इस बुक में कवर किया गया है। ठीक है, इस बुक के अगर एमआरपी के बारे में हम बात करें तो इस बुक का एमआरपी आप देख सकते हैं कि दो सौ पचहत्तर रुपये है, जिस पे आपको ऑनलाइन ऑफलाइन डिस्काउंट मिल जाएगा। ठीक है ना। और इनके और भी बुक आते हैं जिसमें आप देख सकते हैं कि ये English का बुक है और इस बुक का भी रिव्यू आपको बहुत जल्द देखने को मिलेगा। बहुत ही शानदार बुक है दोस्तों English का। और ये आप देख सकते हैं दूसरा बुक है सामान्य विज्ञान का। ठीक है, इस बुक का मैंने वीडियो बनाया हुआ है और यहाँ पे सामान्य ज्ञान का ये बुक है और ये दूसरा बुक देख सकते हैं सामान्य विज्ञान का है। ठीक है, तो इनके बहुत ही शानदार बुक आ, आ रहे हैं अभी। और मैं बता दूं कि इस बुक पे आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा, अच्छा खासा डिस्काउंट मिल जाएगा। और सेम बुक आपको English में भी देखने को मिलेगा, Geography of India through maps. ठीक है, तो इस बुक का भी रिव्यू आपको अलग से देखने को मिलेगा English वाले वर्जन का। ठीक है, तो अभी फ़िलहाल हम हिंदी वाले बुक के बारे में बात करते हैं। ठीक है, कि हिंदी वाले बुक में आपको CONTENT किस तरह से देखने को मिलने वाला है। ठीक है, तो ये देख सकते हैं पहला पेज है जहाँ पे बताया गया है कि Bharat का मानचित्र, जो मानचित्र के द्वारा Bharat का भूगोल यहाँ पे कैसे आपको बताया गया है। और यहाँ पे पहले आपको इंट्रोडक्शन देखने को मिल जाएगा, उसके बाद आप देखेंगे यहाँ एमआरपी के बारे में बताया गया और कुछ बेसिक जानकारी यहाँ पे बताया गया है। दो सौ पचहत्तर रुपये एमआरपी है, जिस पे आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। बिल्कुल नया एडिशन है 2022 का, हिंदी और English दोनों में आता है ये बुक। ठीक है, अब यहाँ पे आप देखेंगे तो ये विषय सूची है। तो विषय सूची में आप देखेंगे तो विषय सूची में Bharat का Bharat ka samanya parichay, उसके बाद Bhartiya raajy va kendrshaasit pradesh एक drishti में, Bharat Ke Padosi Desh Va Simaye, उसके बाद देखेंगे Bharat Ki Bhaugolik Vividhata, Bhartiya Chattano Ka Vargikaran, Bharat Ke Pramukh Parvat, Bharat Ke Pramukh Parvat Evan Pahadiyan, उसके बाद अगला है Bharat Ki Pramukh Pathar, Bharat Ke Pramukh Ghati, Bharat Ke Pramukh Maidan, Bharat की प्रमुख खाड़ी, Bharat के Darre, Bharat के प्रमुख द्वीप एवं द्वीप समूह, Bharat की प्रमुख झील। ठीक है, उसके बाद अगर हम आगे देखें तो आगे आपको दिखेगा Bharat की प्रमुख नदी, Bharat के प्रमुख बंदरगाह, Bharat के प्रमुख खनिज, Bharat के प्रमुख रिफाइनरी, Bharat के प्रमुख औद्योगिक क्षेत्र, Bharat के कृषि प्रारूप, Bharat की प्रमुख कृषि अनुसंधान, Bharat की प्रमुख मिट्टी, Bharat की प्रमुख प्राकृतिक वनस्पति, Bharat के प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान, Bharat के प्रमुख जैवमंडल, उसके बाद जनगणना 2011, Bharat की जनजाति, परिवहन, उसके बाद संबंधित जो मिसलेनियस टॉपिक हो गया और वन रिपोर्ट 2019, ये सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और कुल 30 अध्याय में पूरे Bharat को बहुत ही शानदार तरीके से इन्होंने कवर किया गया किया है। और इस बुक में अगर आप देखें नंबर ऑफ पेज के बारे में बात करें तो एक सौ छियानवे पेज आपको देखने को मिलने वाले इस बुक के अंदर, ठीक है। तो विषय सूची हमने देख लिया, अब देखते हैं पहले अध्याय में किस तरह से इन्होंने पहले टॉपिक को कवर किया है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या देखने को मिलेगा, सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा Bharat ka samanya parichay। तो सबसे पहले आपको मैप सामने मिल जाएगा, मैप में जितने भी इंपॉर्टेंट जानकारी है वो देखने को मिल जाएगा। आप देख सकते हैं जितने भी इंपॉर्टेंट जानकारी हो सकते हैं वो देखने को मिल जाएगा, जैसे अरब सागर, बंगाल की खाड़ी, नीचे आप देखिए हिंद महासागर से घिरा हुआ है Bharat. पड़ोसी देश के बारे में कि, कि किस देश की सीमा कितनी लंबी है Bharat के साथ, हर एक चीज़ आपको देखने को मिलेगा। सबसे लंबी सीमा किसका है, बांग्लादेश का है, चार हज़ार संतानवे किलोमीटर लंबा सीमा है। तो Bharat के बारे में, पड़ोसी देश के बारे में हर एक फैक्ट आपको देखने को मिल जाएगा मैप के माध्यम से। मैप के माध्यम से ही अगर आप कवर कर सकते हैं पूरे Bharat को। उसके बाद कुछ बेसिक जानकारी यहाँ नीचे आपको देखने को मिल जाएगा इस मैप से रिलेटेड, मतलब ऊपर आपको मैप देखने को मिलेगा, नीचे आपको कुछ बेसिक जानकारी देखने को मिल जाएगा, जिससे आपका तैयारी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, अच्छे तरीके से हो जाएगा। यहाँ देखिए सबसे लंबी सीमा, मानक समय रेखा पाँच राज्यों से होकर गुजरती है, कर्क रेखा आठ राज्यों से होकर गुजरती है, पड़ोसी देश नौ है जिसमें सात स्तरीय है, दो जलीय है। हर एक जानकारी आपको देखने को मिलने वाला है, ठीक है। अगर आगे हम देखें तो इसी तरह से आपको मैप के माध्यम से, पहले मैप को मैं समझाया गया, आपको जो कॉन्सेप्ट है उसको मैप में समझाया गया है, उसके बाद आपको उसी कॉन्सेप्ट को नीचे थ्योरी में आपको समझाया गया है फैक्ट के माध्यम से और डिटेल में समझाया गया है, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो आप ज्योग्राफी और जितना भी Bharat से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में आसानी से आप बना सकते हैं, क्योंकि जो भी स्टैटिक जीके के क्वेश्चन बनते हैं या इंडिया के बारे में तो हर एक एग्जाम में पूछा जाता है। तो स्टैटिक जीके के ज़्यादातर क्वेश्चन आपके ज्योग्राफी से ही बनते हैं और ज्योग्राफी अच्छा होना चाहिए अगर किसी एग्जाम को आप निकालना चाहते हैं तो ज्योग्राफी बहुत ज़्यादा अच्छा होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ देखिए दूसरा एक्सरसाइज आप देख सकते हैं, Bhartiya raajy va kendrshaasit pradesh एक drishti में। देखिए कितने अच्छे तरीके से, कितने क्लियर तरीके से इन्होंने मैप दिया हुआ है। मैप में आपको हर एक जानकारी देखने को मिलेगा। मैं आपको कैमरा सामने ला के दिखाता हूँ। जैसे ये देखिए कि 25 जनवरी 1971 राज्य शिमला और राज्यसभा की सीट तीन है, लोकसभा में चार सीट है और विधानसभा में 68 सीट है। मतलब उस राज्य के बारे में आपको हर एक जानकारी देखने को मिल जाएगा। शिमला जैसे हिमाचल प्रदेश का क्या हो गया, कैपिटल हो गया। ग्रीन कलर से आपको स्टेट देखने को मिलेगा और जो ब्लैक कलर से है वो आपको कैपिटल देखने को मिलेगा। और उस स्टेट के बारे में हर एक बेसिक जानकारी जो आपको जानना चाहिए, हर एक चीज़ आपको देखने को मिल जाएगा। और इससे बाहर एग्जाम में कुछ भी नहीं पूछा जाएगा। नीचे देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट को भी नोट करवाया गया, जैसे 1 अक्टूबर 2019 के बाद जम्मू कश्मीर की राजनीतिक स्थिति। तो हर एक चीज़ इसमें बहुत ही अच्छे तरीके से इन्होंने इस बुक में कवर किया और ये बुक आपके पास होना चाहिए कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो। और उससे रिलेटेड आपको क्वेश्चन भी देखने को मिलेगा, मतलब क्वेश्चन क्या, आपको उससे रिलेटेड फैक्ट और थ्योरी देखने को मिल जाएगा। मतलब पूरे मैप से आप बहुत ही शानदार तरीके से पूरे Bharat के स्टैटिक और ज्योग्राफी को बहुत ही शानदार तरीके से कवर कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ देख सकते हैं। तो ये सब जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और जो इनका मैप है दोस्तों, इससे क्लियर आपको देखने को नहीं मिलेगा। ये बुक दो काम करेगा, एक तो आपका जो एटलस होता है उसका काम कर देगा और दूसरा ये बुक आपका ज्योग्राफी का भी काम कर देगा। और इंडिया के बारे में जानकारी आपको चाहिए तो ये बुक सर्वश्रेष्ठ बुक है, बहुत ही अच्छा बुक है, ठीक है। इस बुक को आप परचेज कर सकते हैं, हर एक फैक्ट आपको देखने को मिलेगा, वो भी बहुत ज़्यादा क्लियर देखने को मिलेगा, कुछ भी कमी नहीं है दोस्तों। देखिए यहाँ भर के आपको फैक्ट देखने को मिलेगा, जो आपको पहले मैप के माध्यम से समझाया गया वही आप अब देखिए थ्योरी के माध्यम से भी समझाया जा रहा है। तो आपको इस बुक में इंपॉर्टेंट पॉइंट, इंपॉर्टेंट नोट आप देख सकते हैं हाईलाइट किया गया है और साथ में मैप और थ्योरी का बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन इस बुक के अंदर देखने को मिलेगा। जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट बन सकते हैं सभी चीज़ आपको इस बुक के अंदर देखने को मिलने वाला है, ठीक है। आप देख सकते हैं महत्वपूर्ण फैक्ट को इन्होंने अलग से रखा हुआ है, ठीक है। और बुक दोस्तों कलरफुल है, बुक दोस्तों बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, बहुत ही शानदार है। जैसे देखिए Bharat Ki Bhaugolik Vividhata, सबसे ऊंचा, सबसे बड़ा, सबसे लंबा, सबसे छोटा। अब यहाँ पे जैसे मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पे आप देख सकते हैं, जैसे मान लीजिए कि आपको मैं दिखाता हूँ यहाँ पे इंदिरा गांधी नहर के बारे में, तो हर एक जानकारी आपको देखने को मिल जाएगा इंदिरा गांधी नहर से रिलेटेड। सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन है? उत्तर प्रदेश है, ठीक है। तो हर एक जानकारी आपको देखने को मिलेगा। सबसे बड़ी खारे पानी वाली झील चिल्का झील है जो कि उड़ीसा में है, ठीक है। तो कोई भी फैक्ट आपका छूटने वाला नहीं है और साथ में आपको थ्योरी भी देखने को मिलेगा, मैप के बाद आपको थ्योरी भी देखने को मिलेगा और बगल में आप देख सकते हैं उन सभी का चीज़ का आपको फिगर भी देखने को मिल जाएगा। जैसे सबसे लंबी गुफा अमरनाथ गुफा, सबसे बड़ी मीठे पानी का झील तो वुल्लर झील हो जाएगा, जम्मू कश्मीर में है ये, ठीक है। और साथ में आपको फैक्ट भी देखने को मिल जाएगा। तो ये बुक दोस्तों हर एक चीज़ को इस बुक में कवर किया गया है, कोई भी चीज़ आपका बचेगा नहीं और बहुत ही शानदार तरीके से आप देख सकते हैं क्लासिफिकेशन भी आपको देखने को मिल जाएगा और थ्योरी भी बहुत ही शानदार पॉइंट टू पॉइंट आपको थ्योरी देखने को मिलेगा। जैसे मैं यहाँ आपको पढ़ के बताता हूँ गंगा नदी के बारे में। गंगा नदी Bharat की सबसे महत्वपूर्ण धार्मिक एवं सांस्कृतिक महत्व वाली जीवनदायिनी नदी है। तो हर एक चीज़ आपको गंगा नदी से रिलेटेड हर एक चीज़ के इम्पॉर्टेंट फैक्ट भी देखने को मिलेगा कि उसकी लंबाई कितनी है, कहाँ से होकर गुजरती है गंगा नदी, कहाँ से निकलती है, और उसके साथ आपको मैप के माध्यम से समझाया जाएगा। तो मैप से क्या होता है कि कोई भी चीज़ अगर ज्योग्राफी समझना है तो मैप से ही समझिए तो ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ में आता है। और साथ में आपको थ्योरी भी देखने को मिल जाएगा, तो उससे क्या होगा कि जो भी आपका कन्फ्यूजन होगा वो भी आपका दूर हो जाएगा। जैसे ये देखिए प्रमुख बॉक्साइट क्षेत्र कहाँ कहाँ पे है, तो उसको क्या किया गया है, ग्रीन कलर से इन्होंने दिखा दिया है। और शीर्ष उत्पादक मतलब विदेश से कहाँ, विदेश में कहाँ होता है बॉक्साइट सबसे ज़्यादा, उसको भी बताया गया है। तो हर एक चीज़ को मतलब कोई भी फैक्ट आपका बचेगा नहीं, हर एक चीज़ को बहुत ही शानदार तरीके से पूरे Bharat को बहुत ही शानदार तरीके से बताया गया। और साथ में मुझे ये भी अच्छा लगा, इन्होंने हर एक चीज़ के लिए टेबल भी इन्होंने बना दिया है, टेबल बना दिया है, इंपॉर्टेंट पॉइंट को इन्होंने हाईलाइट कर दिया है, साथ में क्लासीफाई भी बहुत ही शानदार तरीके से किया है। मतलब स्टैटिक के जो Bharat के बारे में स्टैटिक जीके है वो भी कवर हो जाएगा, Bharat का ज्योग्राफी भी कवर होगा और इंडिया के बारे में अच्छे तरीके से इस बुक के माध्यम से आप जान जाएंगे, जो कि आपको जानना चाहिए अगर आप किसी एग्जाम को निकालना चाहते हैं। क्योंकि अगर एग्जाम, कोई भी एग्जाम होता है, जैसे मान लीजिए एसएससी में 25 क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो 25 में से 10 क्वेश्चन तो ज्योग्राफी से घुमा फिरा के पूछे जाते हैं, ठीक है। तो कोई भी एग्जाम है उसके लिए आपको ज्योग्राफी बहुत ही अच्छे तरीके से कवर करना होगा, तभी आपका एग्जाम निकल पाएगा। और इस बुक में हर एक फैक्ट आपको बहुत ही शानदार तरीके से देख सकते हैं कि यहाँ पे जनगणना को कितने अच्छे तरीके से यहाँ समझाया गया है, ठीक है। जितना मतलब हर एक चीज़ को आपका कुछ भी कमी यहाँ नहीं रहेगा, हर एक चीज़ को बहुत ही शानदार तरीके से और अच्छे तरीके से समझाया गया। और मैप देखिए कितना ज़्यादा क्लियर है, ठीक है। तो ये बुक मेरे हिसाब से होना चाहिए आपके पास, पतला सा बुक है, एक सौ छियानवे पेज है, लगभग 200 पेज है। और ये बुक को बहुत ही अच्छे तरीके से इन्होंने CONTENT को सजाया है, बुक को बहुत ही अच्छे तरीके से इन्होंने बनाया हुआ है। और ये किरण पब्लिकेशन का बहुत ही शानदार बुक मुझे लगता है, ठीक है। तो इस बुक को आपको, आप सभी के पास होना चाहिए। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इस बुक को आप ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों जगह से खरीद सकते हैं। English वाला बुक है, इस बुक का भी वीडियो आपको बहुत जल्द देखने को मिलेगा, ठीक है। तो अगर आपको और भी किसी टॉपिक पर वीडियो चाहिए होगा तो आप लोग कमेंट करके मुझे बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिएगा, ठीक है। और बताइएगा कि बुक आपको कैसा लगा। अगर आपके पास ये बुक है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, आप आराम से इस बुक को परचेज कर सकते हैं। आपको अच्छा खासा डिस्काउंट मिल जाएगा इस बुक के ऊपर। आपने वीडियो अंत तक देखा इसके लिए thank you. आशा करता हूँ कि आज का दिन आप लोग का काफ़ी अच्छा रहे। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you.